Hello friends, welcome to my channel. देखिए आज की वीडियो में मैं आपको ये जो हमने बॉर्डर बना रखा है, ब्लैक में ज़्यादा नहीं दिखता है, ये देखिएगा, ये मैंने कार्डिगन बनाया था, ये देखिए ब्लैक कलर का। तो ये मैंने बॉर्डर जो बनाया है आज, ये डबल बॉर्डर मैं आपको बनाना बताऊंगी कि ये बॉर्डर मैंने कैसे बनाया है। तो ये देखिए इसमें कुछ अच्छे से नहीं दिखता है ब्लैक कलर में, इसलिए मैंने आपको ये वीडियो ब्लैक की नहीं डाली थी। अब मैं आपको इस कलर में ये बॉर्डर बनाना बताऊंगी ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। तो फ्रेंड्स जो हमारा ये बॉर्डर है ये हम लेडीज़ ये किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, जैसे कि jacket में डाल सकते हैं, कार्डिगन में डाल सकते हैं, बेबी टॉप में डाल सकते हैं, baby frock में डाल सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है हमारा ये डबल बॉर्डर का। और ये जो हम बॉर्डर बनाएंगे इसके लिए हमने फंदे लेने हैं, जैसे कि हमने 16 प्लस 16 प्लस 16 प्लस 1 इस तरह से हम फंदे लेंगे तो हमारा ये जो बॉर्डर है ये अच्छे से एडजस्ट हो जाएगा। अगर हमारे जो है हम फंदे गिनेंगे 16 प्लस 16 प्लस 16 प्लस 1, इस तरह से अगर आपका एक दो फंदा अगर ज़्यादा आता है तो आप उसको साइडों में एडजस्ट कर सकते हैं। बीच में हमने 16 16 ही फंदे रखने होते हैं, नहीं तो जो हम फंदे हैं वो 16 16 और प्लस वन करके करेंगे तो अच्छे से हमारा डिज़ाइन जो है एडजस्ट हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स इस बॉर्डर को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने 33 फंदे डाल लिए हैं, 16 प्लस 16 प्लस 1। तो देखिए ये हमारे डिज़ाइन की पहली सिलाई है। तो ये हमारा सीधी साइड है, सीधी साइड से हमने ये देखिए इस सिलाई को हमने उल्टा उल्टा बनाना है। यहाँ पे हम उल्टी उल्टी सिलाई बना लेंगे। पहली सिलाई जो है वो हमने सीधी साइड से उल्टी उल्टी बनानी है। ये देखिए फ्रेंड्स, अब आ गए हम अपनी उल्टी साइड पे। उल्टी साइड से भी हमने उल्टी ही बनानी है। उल्टी साइड से फ्रेंड्स हमारी सारी सिलाइयाँ जो है वो उल्टी उल्टी बनेंगी। तो ये मैं बना लेती हूँ। तो ये देखिए हमने यहाँ पे दो सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बना के पूरी कर ली है। तो ये देखिए इस तरह से हमारी एक लाइन बन के आ गई है। इसी तरह से हम दो सिलाइयाँ और बनाएंगे, इसी तरह से एक लाइन और बन के आ जाएगी। ये भी हमने उल्टी उल्टी ही बनानी है, सीधी साइड से भी उल्टी और उल्टी साइड से, तो हमारी सभी सिलाइयाँ उल्टी ही बनेंगी। तो ये मैं बना के कंप्लीट कर लेती हूँ, आप भी साथ के साथ बना लीजिए।
इस तरह से उल्टी उल्टी, सीधी साइड से भी उल्टी और उल्टी साइड से भी उल्टी सिलाइयाँ चार हमारी बन जाएंगी। तो ये देखिए हमारी चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं और हमारे यहाँ पे दो लाइनें बन के आ चुकी हैं। अब यहाँ से हमारा ये जो बॉर्डर है ये डलना शुरू होगा। तो ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, एक फंदा उल्टा बनाएंगे इस तरह से। अब हम यहीं से इस तरह से धागा घुमा के एक जाली डाल देंगे और एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, छः फंदे हम उल्टे बनाएंगे। इसके बाद हम यहाँ पे तीन फंदे लेंगे इस तरह से, ये देखिए सिलाई के अंदर, और तीनों फंदों का उल्टे में ही तीन फंदों का एक कर देंगे इस तरह से। ये जो हमने यहाँ पे जाली डाली, यहाँ पे हमने एक फंदा बढ़ा दिया, घटा दिया है, और एक हमने इस साइड का लिया है और एक हमने इस साइड का लिया है। अब फिर से हम एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, छः फंदे हमने उल्टे बना दिए हैं। फिर से ये देखिए यहाँ पे हम इस फंदे को हम सीधा करेंगे और धागे को आगे ही रहने देंगे। यहाँ पे हम एक जाली डाल देंगे। अब ये देखिए यहाँ से एक फंदा हमने उल्टा बनाया, फिर हमने यहाँ पे एक जाली बनाई, फिर हमने छः फंदे उल्टे बनाए। यहाँ पे हमने तीन फंदों का एक किया, फिर उसके बाद हमने छः फंदे उल्टे बनाए, फिर हमने यहाँ पे एक जाली डाल दी। तो ये देखिए यहाँ पे हमने तीन फंदों का एक किया था, तो हमने एक इस साइड का और एक इस साइड का, दोनों का एक एक फंदा हमने घटा दिया है। वहीं हमने एक एक फंदा जो है दोनों साइडों में बढ़ा दिया है, तो फंदे हमारे बराबर हो चुके हैं। तो इसी तरह से फ्रेंड्स हमने यहाँ पे भी एक जाली डालनी है और एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, छः फंदे हमने उल्टे बनाए। फिर से हम ये देखिए तीन फंदों का एक करेंगे आगे की साइड से ही, ये देखिए इस तरह से। फिर हम एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, छः फंदे हम उल्टे बनाएंगे। ये देखिए ये हमारा एज it is वाला फंदा है। ये देखिए ये हमारा एज it is वाला फंदा है। ठीक इससे पहले हम यहाँ पे एक जाली डाल देंगे। तो इस तरह से हम धागे को लपेटेंगे और ये हमारी एक जाली आ गई। फिर एक फंदा ये हम उल्टा बना लेंगे। उल्टी सिलाई को हमने पूरा उल्टा उल्टा बना लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमने उल्टी सिलाई को बना लिया है। अब आ गए हम अपने सीधी साइड पे। तो ये देखिए पहला फंदा हम उल्टा बना लेंगे। ये देखिए अब हमारी यहाँ पे जाली का वाला एक फंदा है और ठीक इस फंदे के बाद ही हमने जाली डालनी है और जो ये जाली से बड़ा फंदा है इसको हमने सीधा बनाना है। तो ये देखिए धागे को आगे ही रखेंगे और इस फंदे को हम सीधा बना लेंगे। यहाँ पे हमारी एक जाली बन गई है। फिर धागे को आगे कर लेंगे और देखिए एक, दो, तीन, चार और ये देखिए पाँच। अब की बार हमने पाँच फंदे उल्टे बनाने हैं और पांचवें के बाद हमने तीन फंदों का एक करना है आगे की साइड से ही। ये देखिए इस तरह से। फिर से हम पांच फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये देखिए धागे को आगे ही रहने देंगे और जो ये जाली से बढ़ा हुआ फंदा है इसको हम सीधा बना लेंगे और ये यहाँ पे हमारी एक जाली आ जाएगी। बीच में हमारा एक फंदा सीधा है, इसको सीधा बना लेंगे। देखिए फिर हमारा एक जाली से बढ़ा हुआ फंदा है, इसको हम सीधा बना लेंगे। यहाँ पे फिर से हमने एक जाली डालनी है तो इस तरह से धागे को लपेट लेंगे और एक हमारी इधर जाली बन जाएगी। फिर हमने एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच फंदे हमने उल्टे बना दिए। फिर पांच फंदों के बाद हमने तीन फंदों का एक करना है तो ये देखिए उल्टे में ही ये तीन फंदों का हमने एक कर दिया। फिर पांच फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पांच फंदों के बाद हम धागे को पीछे कर लेंगे। जो जाली से बढ़ा हुआ फंदा है इसको हमने सीधा बनाना है इस तरह से, और यहाँ पे हमने एक जाली डालनी है। ये देखिए इस तरह से लपेट के जाली डाल लेंगे और इस फंदे को हम उल्टा बना लेंगे। उल्टी सिलाई उल्टी ही बनती है तो ये हम बार बार आपको नहीं दिखाएंगे, ये मैं बना लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स उल्टी सिलाई को हमने बना लिया है। अब हम पहला फंदा उल्टा बनाएंगे। ये देखिए जाली से बड़े फंदों को हम सीधा बनाएंगे और इस उल्टे से के बाद ही हम ठीक एक जाली डाल लेंगे। ये देखिए अब हमारे दो फंदे बड़े हैं तो दोनों को हमने सीधा बना लिया। अब हम एक, दो, तीन और ये चार, अब की बार हमने चार फंदे उल्टे बनाने हैं और चार के बाद हमने तीन फंदों का एक करना है। ये देखिए फिर चार फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। तो ये दे, ये देखिए यहाँ पे हमारे सीधे पांच फंदे हो चुके हैं और इन ये देखिए यहाँ पे धागे को आगे ही रहने देंगे और यहाँ पे एक जाली डालेंगे और जो हमारे फंदे बड़े थे इनको हम सीधा सीधा बना लेंगे। ये देखिए जाली के ऊपर ही हमने जाली डालनी है तो इस तरह से हम यहाँ पे एक जाली डाल लेंगे और एक, दो, तीन, ये चार, चार फंदे हम उल्टे बनाएंगे। चार के बाद हमने तीन फंदों का एक करना है। ये देखिए इस तरह से फिर चार फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। धागे को पीछे कर लेंगे और जो हमने जाली से बढ़ाए फंदे थे इनको हमने सीधा बनाना है। ये देखिए यहाँ पे हमने किनारे पे जाली डालनी है तो ये देखिए इस तरह से हम लपेट के जाली डाल लेंगे और इस फंदे को हम उल्टा बना लेंगे।
तो ये देखिए उल्टी सिलाई को हमने बना लिया है। फिर से हम ये एक फंदा उल्टा बनाएंगे और ये देखिए यहाँ पे हमारे तीन फंदे आ गए हैं जाली से बढ़े हुए। तो यहाँ पे हम एक जाली डालेंगे और इन तीनों फंदों को हम सीधा सीधा बना लेंगे। धागे को अपनी साइड करेंगे और अब की बार हम ये तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। तीन फंदे बनाने के बाद हम यहाँ पे तीन फंदों का एक कर देंगे उल्टे में ही इस तरह से। फिर से तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। ये देखिए फिर से हमारी ये देखिए बीच से हमारे ये जाली किससे बड़े हुए फंदे हैं, इनको हमने सीधा बनाना है और जाली के ऊपर ही हमने जाली डालनी है। तो ये देखिए इस तरह से इन फंदों को हम सीधा सीधा बना लेंगे। तो ये देखिए फिर से हमारे यहाँ पे एक जाली आ गई है। तो यहाँ पे हम इस तरह से धागा लपेट के जाली डाल लेंगे और तीन फंदे उल्टे बना लेंगे। तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद फिर से हमने यहाँ पे तीन फंदों का एक करना है। ये देखिए इस तरह से फिर तीन फंदे उल्टे बना लेंगे, एक, दो और ये तीन। धागे को पीछे कर लेंगे और ये जाली से बड़े फंदे हैं हमारे तीन, इनको हम सीधा बना लेंगे। अब जाली के ऊपर ही हमने एक जाली डालनी है, तो इस तरह से हम धागे को लपेट लेंगे और एक फंदा उल्टा बना लेंगे, लास्ट वाला। उल्टी सिलाई को हमने उल्टा ही बनाना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमने उल्टी सिलाई को बना लिया है। अब हम एक फंदा उल्टा बनाएंगे और यहाँ पे एक जाली डालेंगे और चार फंदे सीधे बना लेंगे। ये देखिए एक, दो, तीन और ये चार। अब धागे को आगे करेंगे और यहाँ पे अब हम एक और ये दो, दो फंदे उल्टे बनाएंगे और यहाँ पे हम तीन फंदों का एक कर देंगे। ये देखिए फिर दो फंदे उल्टे बनाएंगे इस तरह से। फिर हमारी यहाँ पे जाली आ गई है। देखिए जाली के ऊपर हमने जाली डालनी है, तो ये जाली वाले फंदे हम जो बड़े हैं ये हम सीधे सीधे बना लेंगे। फिर से हमारे यहाँ पे जाली आ गई है, तो यहाँ पे इस तरह से लपेट के एक जाली डाल लेंगे और दो फंदे उल्टे बना लेंगे। दो फंदे उल्टे बनाने के बाद हम तीन फंदों का एक करेंगे, फिर दो फंदे उल्टे बनाएंगे। धागे को पीछे करेंगे और तीन फंदे, एक, दो, तीन और ये चार, चार फंदे हमने सीधे बनाने हैं। फिर हमने लपेट के एक जाली डालनी है, लास्ट का फंदा हमारा उल्टा है। तो ये देखिए फ्रेंड्स जहाँ पे हमारे ये फंदे घट रहे हैं तो बीच में हमारे ये जो जाले से बड़े फंदे हैं ये हमारे, ये देखिए इस तरह से सीधे सीधे बढ़ जाएंगे, ये हमारे घट जाएंगे और ये हमारे बढ़ जाएंगे। इस तरह से हमारा ये बॉर्डर बनता है। तो ये देखिए एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर यहाँ पे हम जाली डालेंगे। ये हमने जाली डाल दी और इन फंदों को हम सीधा बना लेंगे।
ये देखिए, अब धागे को आगे कर लेंगे और यहाँ पे हम एक फंदा उल्टा बनाएंगे। उल्टा बनाने के बाद ये देखिए यहाँ पे हम तीन फंदों का एक कर देंगे, फिर हम एक फंदा उल्टा बना लेंगे। ये देखिए फिर से ये देखिए हमारी जाली आ गई है, तो यहाँ पे हम एक जाली डाल देंगे और जाली से बड़े फंदों को हम सीधा सीधा बना लेंगे। इस तरह से। ये देखिए फिर से हमारे यहाँ पे एक जाली आ गई है, तो इस तरह से लपेट के एक जाली डाल देंगे और एक फंदा उल्टा बना लेंगे। एक फंदा उल्टा बनाने के बाद यहाँ पे हम तीन फंदों का एक करेंगे, फिर हम एक फंदा उल्टा बना लेंगे। धागे को पीछे करेंगे और एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच फंदे हमने सीधे बना दिए। फिर हम लपेट के एक जाली डालेंगे और लास्ट वाले फंदे को उल्टा बना लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक फंदा उल्टा बनाएंगे और यहाँ पे हम एक जाली डाल देंगे और जाली से बड़े फंदों को हम सीधा सीधा बना लेंगे। ये देखिए धागे को आगे कर लेंगे। अब ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पे तीन ही फंदे बचे हैं, तो यहाँ पे हम तीन फंदों का एक कर देंगे इस तरह से और यहाँ पे एक जाली डाल देंगे और जाली से बड़े फंदों को हम सीधा सीधा बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से। फिर से हम यहाँ पे एक जाली डालेंगे और यहाँ पे तीन ही फंदे बचे हैं, तो तीन फंदों का उल्टे में ही एक कर देंगे इस तरह से। धागे को पीछे करेंगे और ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः फंदे हम सीधे बनाएंगे। यहाँ पे हम एक जाली डाल देंगे और लास्ट वाले को उल्टा बना लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारा ये बॉर्डर बन के आएगा। इसी तरह से हम इसके ऊपर ही इन दो इन चार सिलाइयों को छोड़ के फिर वापस से हम यहाँ से रिपीट करेंगे तो ये हमारा डबल बॉर्डर बन जाएगा। बहुत ही सुंदर सा हमारा ये प्यारा सा बॉर्डर बनता है, ये देखिए। तो इसी तरह से अगर आप बनाते जाएंगे तो कुछ इस तरह से हमारा ये जो चौड़ा बॉर्डर है, इतना चौड़ा बॉर्डर हमारा ये बन के तैयार हो जाएगा फ्रेंड्स। ये देखिए, तो वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच सके। तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.